फार्मूला सुझाया है जेडी उन्हें 40 सीटों पर वियार जारकंट पच्छी मंगाल में हराएंगे और इस सब कहीं कुछ चलने वाला वोगों का नहीं है जिसमें भात्पा की पुन बहुमत की सरकार बनेगी समराच भया की नेत्रित में भात्पा की पुन बहुमत की सरकार सब 24 में 40 के 40 सीट भारतिया जन्ता पाटी जितेगी तो विधान परिशत में सरकार को करारा जवाब मिलेगा जब समराच चोद्री नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूँ अभी से इस वक्त हमारे साथ विधान परिशत में विपक्ष के नेता समराच सब्सक्राइब करने की कोसिस करेंगे आप देखिए भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता हूं का जोस फुजूर बीजेपी के समराच आए हैं कई कारेकरता कई नेता यह कर रहे हैं भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता स्वागत कर रहे हैं विधान परिशत में विपक्ष के नेता समराच चोधरी का और सर एक दो रांतिक सवाल फार्मूला सुझाया है जेडि उन्हें 40 सीटों पर व्यार जारकंट पच्छी मंगाल में हगाएंगे और यह सब कहीं कुछ चलने वाला उन्हों का नहीं है देखिए तो समराच चोधरी लगातार पार्टी के नेता कारिकरता स्वागत कर रहे हैं समराच चोधरी का और विपक्ष के नेता चुने गए हैं विधान परिशद में बीजेपी के फायर बढ़ान नेता माने जाते हैं और अपने राजितिक विरोधियों पर एक सीर परच अंदाज में हमलावर होते हैं तो इस वक्त भारतिय जन्ता पार्टी के दफ्तर में समराच चोधरी विधान परिशद विपक्ष के नेता का स्वागत तो यह पुरी तस्वीर अब आपके सामने है नारे बाजी हो रही है चोधरी विपक्ष के नेता बने बिधान परिशद में कैसे तकर दे पाएंगे वीजे पी वो क्या लगता है कि अपने में बहुमत की सरकार बनेगी समराच भया की नेत्रित में बहात्पा की पुन बहुमत की सरकार बनेगी 24 में 40 के 40 सीट भारतिय जन्ता पार्टी जितेगी तो बिदान परिश्द में सरकार को करारा जवाब मिलेगा जब समराठ चोधरी जवाब रहे हैं कि सरकार को मजबूर कर देगी इस्तिपाद देने के लिए पुने भात्पा की सरकार 25 है बनिया करने वाले बभीजेपी के निताओं का कारकरताओं का जोस हाइब इस पूरी ख़बर में इतना ही इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही बहुत-बहुत धन्यवाद